मुझे थर्ड राउंड चाहिए इसके बारे में आज बात्चित करने वाला हूँ कुछ दिन पहले मेरे पास एक कपल आया अंदाजे 32-33 साल की वो अवरत होंगी उसका पती जो है वो 35 साल का उनको दो बच्चे एक है तीन साल का एक है देड़ साल का और वो वाइफ का हस्बन के साथ में रूज जगडा वो जगडा इसलिए कि वो बोलती कि ने मुझे एक रा आर उसके वज़ए से वो हस्बन यह हो गया कि वहीं शादी होने के बाद में लुग दो दो तिन तीन बार कर रहा हूं और तबी वी और चाहते तो मैं कितना क्या करूं और जगडा करती है जंजट करती है क्या करना गया उसका तो जब डीप में घयम है और उनको पूछा त मतलब शिक्रपतन होता है। कि नदूर है एक वुकारणता तो पधन मे इसका पतन होने के मतलब इसका ॐता होता है वो फटाफ़ड होता है तब तक वह- एकसाइट भी नहीं विडिंग तो अरास भी नहीं रहती उसके पहले इसका पतन हो जाथ हैं तो नेचररली वह बोलती है, रहे महां तो खटम भी होगे, महां तो खटम भी करी, महां निया होगे तक से तो बोलती है, और करो, अभी होता क्या हैकी पहला होने के बाद में कोई भी बेक्षिक होना पाद ही और कि एक बार सेक्स होने के बाद में एक बार एकुलेशन हो गया तो सेकंड टाइम करने के लिए उसको कोई टाइम देना पड़ेगा कुछ समय बिताना पड़ेगा सब समय जाने देना पड़ेगा अब अर्था यह है कि 18-19-20 साल की उमर है बीज-बाइस तक तो वह इसमें क्या होता है कि एकडम टेस्टोस्टेशन लेवल बहुत जादा रहती है तो उसमें वह सकता है कि आदे घंटे बाद में एक घंटे बाद में फिर लड़का तयार हो जाता है अब यह 35 साल का है शादी को अल्रेडी पांच्छे साल हो चुके है कि रोज कररहा है और सेकंड थैम थरड थैम उनने का कोई कारण नहीं है प्र आद बरज आगओ को बोदी किन नहीं हो नहीं पिर जभरज़त्य कुछ तरभी कर रहा है फिर वू उसका समाधन ने पिर आद बर जागते हैं रिध़का दिन बर फिर और नीन आ रही है या फिर मैंने देखा कि मेंनली दो कारण है इसके एक तो इसका प्री मैच रहा है जल्दी गिर रहा है करके और दूसरा जब ये लेडी को मैंने डीटेल क्वेश्चिनिंग किया तो मालूम पड़ा कि इसकी जो सहली आ है वो बोलती है कि हम रात में चार चार बार पांच बार करते हैं क्या तुन जाके देखा वे मैं depths पर चार पांच बार कर रहा है वो मैं आधका कायब कर से क्वेकार on काई पर आपने के लिए हो तो ऐसी बड़पन बताने के लिए का यहा हम तो चार बा बार करते है अ ऐसा होता है वरत की तो तो और य сод is your hand प्राब्लिम क्या है तो बोले ऐसा है तो अभी 35 साल की उमर आदमी के है 32 साल की उमर वो औरत की है तो तिन दिन बार तुम कैसा एक्सपेक्ट करोगे एक की रात में और करना है फिर आपको दबाई लेनी पड़ेंगी गोलिया खाओ इरेक्शन लाओ और उसमें भी टाइम तो देना ही पड़ेगा क्या होता है कि और तो उनको multiple orgasms संभव है multiple orgasms मतलब जो उच्चे तम चरम सीमा है सेक्स में जिसको orgasm बोलते है वो बार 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 एकी इसमें हो सकती है मतलब four-play कर रहें इंट्र को से इंट्र को स्क्राइए उसका orgasm हो गया उस चरम सुक पर पहुंच गई रिलैक्स होगी के जाशे थे दस मिंटे बाद में वो फिर और कुछ कर सकती है ह체प Champagne taигр पिर पांच मिटे पांट में पिर और तीसरे बार ह dessert कि अजो उसको tumor । उसके मैं ये समझा है कि कोई आटमी यह वह आदमी в दिन में द कर सकता ना Sage किने Hareे डीया 和णिर बसार्ड चाह्क्तिए और इसलिए जो है कि तुझआ सवार पैसे लेकि और ते करती है 6 और 6 वर्कर है वह उसलिए कि उनको कुछ करने लिए दियार मोर और आपयों पैसिए पार्ट्नर और यृदी उसको शेक्स के समय एक्साइट्मेंट नहीं आ रहा हूंगा So I would have to do this अध्यों मूश्याक लगाती है लूबरिकंट लगाती है ताकि चिकना पना जाता है और सेक्स करना पैसा लेती है तो अरुद उनको 10 बार करना पॉसिबल है, क्योंकि उनको तो पैसिव पार्टनर है, लूब लगाओ, लूब्रिकन लगाओ, कोई मतलब चिकनापन नहीं आए, तभी भी सेक्स करो, सामने आला के पैसे देके जा रहा है, उसको कोई प्राब्लम नहीं है, और कभी-कभी एंज पीडीफाइ इनिवीटर्स जो आई हो है, उसमें नहीं है, आई हो है, अवेनाफिल है, परधनाफिल है, तो उसमें कम साइड एफेक्ट है, वो मैंने उसको दिया, फिर S.A.S. हा रहा है, जो क्लुमी प्रेमिन ड्रग्स, ऐसे कॉंबिनेशन हमने खुद बना के लिए प्रिण में करने तो उसके बैंदेशन क्रों अभर्स के में रहा हुए जाती आ है, वो 또 में तो उसको मैं इसके ब forty-ten क्रक्ष को प्रेमिकियो करूली दुकल क्यों उसको पर की मिट्चेव पाइल, करके बेसा और कुभऌ। है online उसको मैंने उसको जाइन करने के लिए क्यों क्या करते कि एक बार उनको दबाई देने के बाद में उनको online training लेना भी जरूरी होता है specially जो बहुत ज़्यादा educated नहीं है sex के मामली में बाकि बहुत education नहीं है तो उनको भी हम online बुला थे online बुला के live webinars लेते sessions लेते है live और उनको step by step सिखाते रहते तो उसको मैंने उसमें भी आने के लिए कहा दबाई दिया उसके wife भी काफी सारी relax हो गई क्योंकि उसके मन में बहुत सारी गलत फेमिया भी थी तो भी ठीक किया और मैंने उसको यह बोला आदमी को कि वह तो एक ही बार में एडी sex करेंगी यह आपको time देना पड़ेगा कम से कम अभी उमर के साब से हो सकता है कि वह दस घंटा बारा घंटा भी हो मतलब रात ने एक बार किया तो वह करना पड़ेगा मैं बोलता हूं कि मैंने उनको यह recommend कि आप दिन बर काम करते रहे हो थक जाते हो दो-दो आपको बच्च करना है उसका भी planning scheduling ताकि क्या होता है कि बहुत बार जंजट जगड़े और तो में और आदमी में इसलिए होते है कि रात को बोलता है कि मुझे sex करना है वोलती मैं थक गई तो वो नहीं बोलेंगे आदमी च्रिचड़ापन करेगा तो इसलिए आप पहले से त्यारी रखते हो और इसमें बहुत ज़्यादा है उनको मैंने यह भी प्याता है मतलब हैंड प्रैक्टिस करो दो घंटा तीन घंटा पहले बाद में यह गूली खाओ और बाद में sex करो ताकि आप टिक सकेंगे तो एक ही राउंड में वो औरत का समाधन हो जाएगा और सेकंड थर्ड राउंड लेने का कोई कारण नहीं होगा और इसके अलावा भी लेना है इंडिया में कि लोग 35 साल 40 साल यह जो उमर है इसमें हपते में दो बार करते हैं एवरेज में एवरेज इंडिया तो वो करो और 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 अवरत को तो और गयादम किते भी चाहिए वो तो अपन पूरा करें सकेंगे नहीं है तो फिर और को मैंने बताए कि आपको ऐसा चा कर लो और मास्ट्रिवेशन आप किते भी बार कर सकते तो कोई प्राबलिम नहीं है क्योंकि एदी वो लेडी बहुत ज्यादा निम्फोमैनिक है या है अपरसेक्शोल है और आदमी नहीं कर सकता है उतना तो फिर उसको तो मास्ट्रिवेशन करना बढ़ेगा तो मास्ट्रि सब्सक्राइब करना जरूरी नहीं है अपको दवाई के साथ में काउंसिलिंग करना समझ लेना अलग अलग ट्रीट्मेंट प्रोसीजर से काउंसिलिंगे वो करना जरूरी है पर लोग महँगी महँगी दवाई लेते फैदा होता नहीं फिर बोलते देखो दवाई से फैदा नहीं हो तो ऐसा ना करो आप हमें ऐन्लाइन ओफ लैन कर सकते नीचे नंबर दे आपको एधी कंटेक्ट करना है तो कंटेक्ट करो मेरे अपॉइंटमेंट लेलो हम वीडिय करेंगे आपसे बातचीत करेंगे मैं चेक अप करने के लिए आपको बोलूगा कोई ब्लड टेस्ट करने के लिए बोलूगा फुसब करके फिर अपको दवाइदूगा इप्छे लगाते है जो लोग हूं शेयर करो बहुत सारे लोग ये बिमारी से तंग है जगड़े जड़ होते हैं डिवोर्स होता है सेपरेट रहते हो जाते हैं तो उनका डिवोर्स बच जाएगा और लोग अपना वयवाइक जीवन खुशी से जी सके हैं सो शेर करने के लिए हमारे साथ जूड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मैं टॉक्टर धीपागर कर साइनिंग आफ थैंक यू बेरी मुच बहुत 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 ज्टक जीवरस खुशी सेज़ से जी बढ दूलिटी से जीवरस खवते हैं सपरेटी पूलि़ने के लिए धेंड़ने के लिए के लिए जुशी दूलिए के लिए मुच झाल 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 झाल